RAJASTHAN के डिप्टी सीएम बनते ही sachin pilot उन सभी मुद्दों पर नजर बना रहे हैं जिससे कि लोकसभा चुनावों में कांग्रेस को फायदा मिल सके, साथ ही भाजपा को बैकफुट पर लाया जा सके। साल 2014 में 20 करोड़ नौकरी देने का वादा करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अब इस मामले पर खामोश हो जाते हैं। तो वहीं अब sachin pilot पीएम मोदी की इस दुखती रग पर हाथ रखना चाहते हैं और इसीलिए उन्होंने बीते दिनों बेरोजगारी को लेकर ऐसा बयान दिया था जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी सुनने पर मजबूर हो सकते हैं। sachin pilot ने कहा था कि रेलवे में 20,000 नौकरियों के लिए 1 करोड़ 60 लाख लोगों ने आवेदन किया है। बेरोजगारी को खत्म करना और सही तरीके से रोजगार देना उनकी सरकार की प्राथमिकता है। वैसे इससे पहले sachin pilot ने भर्तियों, परीक्षाओं में कई बार युवाओं के शोषण के लिए आयोग बनाने की बात कही। साथ ही छात्रों की तरफ से पंचायत और निकाय चुनावों में युवाओं के लिए 30% सीटें आरक्षित करने के साथ साथ तहसील स्तर पर युवाओं के लिए छात्र क्लब बनाने का भी प्रस्ताव कैबिनेट में रखने की बात कही है। बहरहाल RAJASTHAN में कांग्रेस सरकार की इस कार्यशैली से साबित हो रहा है कि उन्होंने जनता से जो भी वायदे किए हैं वो धीरे धीरे पूरे जरूर करेंगे। SPN9 news room की रिपोर्ट।